Welcome back to my channel. If you are new here, please subscribe my channel for more videos. आज हम बात कर रहे हैं ऑर्डर थर्टी टू ए की। पहले अपनी प्रीवियस वीडियो में बताया था ऑर्डर थर्टी टू, अब आपको बता रही हूँ ऑर्डर थर्टी टू ए। तो फ्रेंड्स, थर्टी टू ए कहता है कि suit relating to matters concerning the family, कुटुंब से संबंध रखने वाले विषयों से संबंधित बात। तो सिविल प्रोसीजर कोड का ऑर्डर थर्टी टू ए इस पे बात करता है कि आदेशों का लागू होना। रूल वन कहता है आदेशों का लागू होना। इसमें टोटल सिक्स रूल्स हैं। एप्लीकेशन ऑफ the order, इस आदेश के उपबंध कुटुंब से संबंध रखने वाले विषयों से संबंधित वादों और कार्रवाई पे लागू होंगे। जो ये ऑर्डर थर्टी टू है वह कुटुंब से, फैमिली से रिलेटेड जो कंसर्निंग मैटर्स हैं उस पे अप्लाई होंगे। विशिष्टता या उपनियम एक के उपबंधों की व्यापकता पर प्रतिकूल प्रभाव डाले बिना इस आदेश के उपबंध कुटुंब से संबंधित निम्नलिखित वादों और कार्रवाइयों को लागू होंगे, अर्थात विवाह विषयक अनुतोष के लिए कोई वाद या कार्रवाई जिसके अंदर किसी व्यक्ति के विवाह की या विवाह विषयक परिस्थिति की विधिमानता के बारे में घोषणा करने के लिए वाद या कार्रवाई भी है। A suit or proceedings for matrimonial relief, including a suit or proceedings for declaration as the validity of the marriage and as to matrimonial status of any person. Next कहता है कि किसी व्यक्ति के धर्मजत्व के बारे में घोषणा करने के लिए वाद या कार्रवाई। A suit or proceedings for a declaration as to legitimacy of any person. Next आता है कि किसी व्यक्ति की संरक्षता या कुटुंब के किसी अवयस्क या अनिसंशक्त व्यक्ति सदस्य के अभिरक्षा के बारे में कोई बात या कार्रवाई। A suit or proceedings in relation to the guardianship of the person or the custody of any minor and other member of the family under a disability. जो व्यक्ति अवयस्क है उसकी किसी तरह की घोषणा करनी है कि जिसका जो है रिप्रेजेंटेशन किसने करना है, गार्जियनशिप कौन लेगा, इस तरह की घोषणा जो केसेज में होगी तो उससे रिलेटेड केस इस ऑर्डर के अंतर्गत आएंगे। भरण पोषण के लिए कोई वाद या कार्रवाई, a suit or proceeding for maintenance. Next बात करता है कि दत्तक ग्रहण की विधिमानता या प्रभाव के बारे में कोई वाद या कार्रवाई। A suit or proceeding as the validity or effect of an adoption. किसी तरह का एडॉप्शन की घोषणा करनी है कि इस व्यक्ति ने क्या है एडॉप्शन दत्तक ग्रहण किया है, तो उसकी से रिलेटेड जो प्रोसीडिंग्स होंगी उस पर ये ऑर्डर जो है अप्लाई होगा।
Will विनिर्वसिता उत्तराधिकार के बारे में कुटुंब के किसी सदस्य द्वारा संस्थित किया गया कोई वाद या कार्रवाई में ये ऑर्डर अप्लाई होगा। A suit or proceeding instituted by a member of the family relating to wills, intestacy and succession. Next आते हैं किसी ऐसे अन्य विषय के बारे में कोई वाद या कार्रवाई जिसके संबंध में पक्षकार अपनी स्वकीय विधि के अधीन हैं। A suit or proceeding relating to any other matter concerning the family in respect of which the parties are subject in their personal law. Personal law से रिलेटेड कोई घोषणा करनी है, कोई कार्रवाई है, प्रोसीडिंग्स है, उस पर यह ऑर्डर अप्लाई होगा। तो रूल थ्री कहता है, सब रूल थ्री कि इस आदेश का उतना भाग जितना किसी ऐसे वाद या कार्रवाई के संबंध में संबंध रखने वाले किसी विशेष विधि द्वारा उपबंधित विषय के संबंध में है, उस वाद या कार्रवाई को लागू नहीं होगा। तो ये हो गया इसका रूल वन, जिसमें कि सब रूल थ्री थे, उसमें बताया गया था कि ये ऑर्डर कहाँ का अप्लाई होगा। नेक्स्ट बात करते हैं रूल टू। रूल टू कहता है कि कार्रवाइयों को बंद कमरे में किया जाना, Proceedings to be held in camera. In every suit and proceeding to which this order applies, the proceeding may be held on camera if the court so desire and shall be held if either party so desires. ऐसे प्रत्येक वाद या कार्रवाई में जिससे यह आदेश लागू होता है, यदि न्यायालय ऐसी वांछा करे, ऐसी इच्छा करे कि जो कार्रवाइयां हैं वो बंद कमरे में की जाएंगी, और यदि दोनों पक्षकारों में कोई ऐसी वांछा करे, इच्छा करे, तो कार्रवाइयां बंद कमरे में ही की जाएंगी। नेक्स्ट करते हैं रूल थ्री। रूल थ्री कहता है निपटारे के लिए प्रयत्न करने का न्यायालय का कर्तव्य, Duty of court to make efforts for settlement. Court क्या करेगा, जो मामला है, जो विवाद है, उसमें समझौता कराने की कोशिश करेगा। तो रूल थ्री इसके बारे में बात करता है कि ऐसे प्रत्येक वाद या कार्रवाई में जिससे यह आदेश लागू होता है, न्यायालय वाद की विषय वस्तु के बारे में निपटारा कराने में पक्षकारों की सहायता करने के लिए इस मामले में जहां ऐसा मामले की प्रकृति और परिस्थितियों में सुसंगत संभव हो, प्रथमतः प्रयास करेगा समझौता कराने का। In every suit or proceeding to which this order apply, an endeavor shall be made by the court in the first instance, which where it is possible to do so, consistent with the natural and circumstances of the case, to assist the party in arriving at the settlement in respect of the subject matter of the suit.
नेक्स्ट आते हैं कि यदि ऐसे किसी वाद या कार्रवाई के किसी प्रक्रम में न्यायालय को यह प्रतीत होता है कि पक्षकारों के बीच निपटारे की युक्ति संभावना है, तो न्यायालय कार्रवाइयों को ऐसी अवधि के लिए जो वह ठीक समझे स्थगित कर देगा, रोक देगा कि ऐसा निपटारा करने के लिए पहले प्रयास किया जाए। तो उसके लिए प्रोसीडिंग्स रोक देगा कि आप पहले समझौता हो सकता है कि इसमें, तो वह करा जाए, जो फैमिली रिलेटेड केसेज हैं। सब रूल थ्री कहता है कि उपनियम दो द्वारा प्रदत्त शक्ति कार्रवाइयां स्थगित करने की न्यायालय की किसी अन्य शक्ति का अतिरिक्त नया होगी, ना कि इसके अल्पीकरण में। यानी कि जो अतिरिक्त शक्ति है ना कि इसका अल्पीकरण करने वाली ये पावर दी गई है कोर्ट को। नेक्स्ट हम बात करते हैं रूल फोर। रूल फोर कहता है कि कल्याण विशेषज्ञ से सहायता, असिस्टेंस ऑफ वेलफेयर एक्सपर्ट। ऐसे प्रत्येक वाद या कार्रवाई में जिसमें यह आदेश लागू होता है, न्यायालय को इस आदेश के नियम तीन द्वारा अधिरोपित कर्तव्यों के निर्वहन में न्यायालय की सहायता के प्रयोजन के लिए ऐसे व्यक्तियों की सेवाओं, विशेषकर महिला की सेवा यदि उपलब्ध हो, चाहे वह पक्षकारों का नातेदार हो या नहीं, इसके अंतर्गत कुटुंब के कल्याण की प्रोन्नति में वर्तित तौर पर लगा हुआ व्यक्ति भी है जिसे न्यायालय ठीक समय प्राप्त करने की स्वतंत्रता होगी। यानी कि ये राय है किसी विशेषज्ञ की जिससे कि परिवार ना टूटे, इससे जो कंसर्निंग है वो की जा सकती है वेलफेयर एक्सपर्ट्स की। रूल फाइव कहता है रूल की तथ्यों की जांच का कर्तव्य, duty to inquiry into facts. प्रत्येक ऐसे प्रत्येक वाद या कार्रवाई में जैसे यह आदेश लागू होता है, ये ऑर्डर जिस केसेज में अप्लाई होता है, न्यायालय का यह ड्यूटी होगी, कर्तव्य होगा कि वह वादी द्वारा अभिकथित तथ्यों की ओर से प्रतिवादी द्वारा अभिकथित किन्हीं तथ्यों की जांच वहां तक करे जहां तक की युक्ति के रूप से कर सकता है, कि तथ्यों की जांच करे, फैक्ट्स की। नेक्स्ट हम आप बात करते हैं रूल सिक्स। रूल सिक्स है जो कि बात करता है फैमिली मीनिंग ऑफ, कुटुंब का अर्थ क्या है। तो इस आदेश के प्रयोजन के लिए इस जहां ये ऑर्डर अप्लाई होता है, कुटुंब का जो अर्थ है निम्नलिखित व्यक्तियों में से प्रत्येक के बारे में यह समझा जाएगा और उसके मिलकर कुटुंब बनता है, अर्थात a man and his wife living together, एक साथ रहने वाले पुरुष या उसकी पत्नी। सेकंड है कोई बालक जो उनकी या ऐसे पुरुष की या ऐसी पत्नी की संतान हो या हो। Any child and children which being issue of theirs or of such man or such wife, यानी कि जो एक संतान अपने बच्चों के साथ रहते हैं वो कुटुंब कहलाएंगे। कोई बालक जिसका या जिसका भरण पोषण किसी ऐसे पुरुष या पत्नी द्वारा किया जाता है। Any child and children being maintained by such man and wife.
तो वह भी कुटुंब के सदस्य कहलाएंगे। ऐसा पुरुष जिसकी पत्नी ना हो या जो अपनी पत्नी के साथ ना रहता हो, कोई बालक जो उसकी संतान हो या हो, और कोई बालक जिसका भरण पोषण उसके द्वारा किया जाता है, तो वह भी कुटुंब के सदस्य कहलाएंगे। नेक्स्ट है कि ऐसी स्त्री जिसका पति ना हो या जो अपने पति के साथ ना रहती हो, कोई बालक जो उसकी संतान हो या हो, और कोई बालक जिसका भरण पोषण उसके द्वारा किया जाता है, तो वह भी कुटुंब के सदस्य कहलाएंगे। A woman not having an husband or है not living together with her husband, any child and children being issue to hers and any child and children being maintained by her, तो वह भी कुटुंब के सदस्य कहलाएंगे। कोई पुरुष या स्त्री या उस पुरुष या स्त्री का भाई बहन, पूर्वज या पारंपरिक वंशज जो उसके साथ रहता हो, वो भी कुटुंब के सदस्य के अंतर्गत आएंगे। इस नियम के खंड का, खंड ख, खंड गा या खंड घा में निर्दिष्ट वर्गों में से एक या अधिक का कोई समुच्चय जो एक साथ रहता है वो कुटुंब के सदस्य कहलाएंगे। स्पष्टीकरण जो है, एक्सप्लेनेशन है, for the avoidance of doubts, शंकाओं को दूर करने के लिए यह घोषित किया जाता है कि नियम छह के उपबंधों से किसी सवीय विधि से या तत्समय प्रवृत्त किसी अन्य विधि में कुटुंब की धारणा पर प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो जो जो इसमें डेफिनेशन दी गई है वो उस ऑर्डर से रिलेटेड है, इसका किसी अन्य जो उपबंध है उन पर प्रभाव नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे ऑर्डर थर्टी थ्री की अपनी नेक्स्ट वीडियो में। If you like my video, please like and share and subscribe my channel. Thank you for watching this video.